तो मैं आज आपको टेन दिसंबर के द हिंदू में क्या क्या पढ़ना है ये बताने वाली हूँ। चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट पेज पे हैं हम, इस पे हमारा देखो इसमें कुछ है जो ध्यान देने वाली, जैसे है rain rain lashes Tamil Nadu coast as Mandous make land fall, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बात करनी है, यहाँ पे लैंडफॉल की लैंडफॉल की बात हो रही है, ठीक है, ममल्लापुरम में जो कोस्ट है नियर चेन्नई, ठीक है, वहाँ पे। तो ये न्यूज़ है, पर इसमें क्या देखना है कि the cyclone movement at speed of 14 K M P H, वहाँ पे स-, अ, देखा गया कि cyclone moved at speed of 14 K M P H, ठीक है। Sequentially wind, uh, sequentially wind gusting up to 85 K M P H, may blow along Tamil Nadu, Puducherry and southern Andhra Pradesh. तो ये चीज़ें हैं, अ, कि इसमें क्या हमें जानना है कि साइक्लोन यहाँ पे देखा गया है, ठीक है। तो बस इतना इसमें जानना है, फिर आगे देखेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक और ये इंपॉर्टेंट है, three Himalayan medicinal plant enter I U C N red list, ठीक है। तो ये आप सबको पता होगा कि I U C N red list में कुछ भी इंक्लूड होता है तो वो हमारे एग्जाम के लिए होता है। तो उसमें है थ्री हिमालयन मेडिसिनल प्लांट जो एंटर हुआ है I U C N red list में। तो यहाँ पे ये देखेंगे कि मेडिसिनल ये जो स्पेसीज़ है वो फाउंड कहाँ पे हुआ, हिमालयास पे, ठीक है। और threatened species, list of threatened species में है, जैसे कि नाम है कुछ, ये प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा टफ होता है, ठीक है, क्योंकि साइंटिफिक नेम होता है। जैसे है मेजोट्रोपिस, ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में इसको लाया गया है। फ्रिटिलो, फ्रिटिलोरिया सिरो, सिरहोसा, इसको वनरेबल कैटेगरी में रखा गया है। और डैक्टिल, डैक्टिलोर, डैक्टिलोर हिजा जो है ये इंडेंजर्ड में रखा गया है। तो ये हमें याद रखना है कि कौन-कौन सी कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। फिर हम, अ, इसके बारे में थोड़ा है कि the species is listed as critically endangered based on its limited area of occupancy. तो लिमिटेड एरिया ऑफ ऑक्यूपेंसी के, अ, जो बेस्ड पे इसको इंडेंजर्ड में रखा गया है, स्पेसीज को क्रिटिकली इंडेंजर्ड में रखा गया है। तो यहाँ पे बात हो रही है कि जो ये फ्रिटिलेरिया है वो जो हिमालयन, अ, फ्रिटिलरी है उसको पेरेनियल बल्बोस हर्ब भी कहा जाता है, ठीक है, मतलब उसमें ये शामिल है हर्ब में। और यहाँ पे है कि जो चाइना है, चा-, in the China species is use for treatment of bronchi, bronchial disorder. तो जो चाइना है वो इस स्पीसीज़ को मेडिकल यूज़ के लिए ऑलरेडी, अम, यूज़ में ला रहा है ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है, ब्रोंशियल डिसऑर्डर, निमोनिया, ठीक है, निमोनिया में भी और डिसऑर्डर जो है उसमें चाइना ऑलरेडी इस स्पीसीज़ का यूज़ कर रहा है। This plant is also a strong cough suppressant, तो ये कफ के लिए भी सही है, ठीक है, इसको यूज़ किया जाता है, ऐसा आई यू सी एन असेसमेंट ने कहा है, ठीक है। तो ये हमारा आप देख सकते हो ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें देखो, आ, बना के भी दिखाया है, ठीक है।
राइट में ये जो है आ, ये हेटागिरिया इसका जो नाम है वो इंडेंजर्ड में है, ठीक है। दोनों को यहाँ पे दिखाया गया प्लांट को। थर्ड लिस्टेड जो है डैक्टिलो डैक्टिलो हिजा जो है वो थ्रेटेंड में है और habitat loss, live stock, deforestation, इन सब की वजह से भी इसको शामिल किया है लिस्ट में कि ये भी एक तरीके से थ्रेटेंड स्पीसीज़ में आ रहे हैं। अब देखो इसका जो एक्सटेंसिव यूज़ है, मतलब ज़्यादातर यूज़ इसका आयुर्वेदा, सिद्धा, यूनानी के लिए किया जाता है। मेडिसिन जो होते हैं यूनानी, आयुर्वेद, ये सब मेडिसिन के लिए इनका यूज़ किया जाता है। इसमें the assessment of these plant will set our conservation priority and help protect the species. ऐसा आईयूसीएन जो स्पेशल स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन है उन्होंने ये चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन दी है। तो ये है जो कि हमें ध्यान देना था। अब यहाँ पे एक न्यूज़ और है, ठीक है, एक न्यूज़ यहाँ पे और है, वन मिनट, हाँ तो एक न्यूज़ यहाँ पे और है। Vikram Sarabhai space centre gets new trisonic wind tunnel. तो जो विक्रम विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है उसको न्यू ट्राइसोनिक विंड टनल मिला, ठीक है। तो इसमें है न्यू जो ट्राइसोनिक विंड टनल है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में, वो इनॉग्रेट किया गया थर्सडे को, ठीक है। और इसमें है कि by conducting first blow down successful जो टेस्ट किया गया उसके बाद, ठीक है, massive structure which perform test in three speed regime. तो ये सारी चीज़ें इसमें हैं। For the country as whole it is a big step toward self reliance. अब ये कहा जा रहा है कि जो ये ट्राइसोनिक विंड टनल है वो कंट्री को सेल्फ रिलायंस की तरफ ले जाने के लिए एक बड़ा स्टेप है, एक बिग स्टेप है, ठीक है। और यहाँ पे है जो wind tunnel are wind tunnel are devices use to study, किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, study effect of air flows solid object में, ठीक है, in case scale model ISRO rocket and spacecraft. तो इसमें ये है जो ट्राइसोनिक विंड टनल है उसमें बताया जा रहा है कि 160 मीटर लॉन्ग है और मेजर किया गया 5.4 मीटर वाइडेस्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ों के बारे में हमने देखा, ये भी हमारा इंपॉर्टेंट था। आप देखो लगातार तीन न्यूज़ आपको सामने ही दिख रहे होंगे। एक तो आईयूसीएन रेड लिस्ट में हिमालयन मेडिसिनल प्लांट ऐड हुआ, वो Vikram Sarabhai space centre get new trisonic wind tunnel लिखिए। लास्ट जस्ट बगल में है hot test of steam jet engine conducted successfully, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें है Indian space research organisation quest to fabric credible next generation air breathing scramjet engine in order to launch satellite in a predetermined orbit at a low cost Crossed a key milestone on Funday and Friday evening. तो किसकी बात यहाँ पे की जा रही है कि हॉट टेस्ट जो स्क्रीमजेट इंजन का वो कंडक्ट हो गया सक्सेसफुली, ठीक है, ये है। स्क्रीमजेट की बात की जाए, the scream the scramjet sorry the scramjet a more advance version है किस चीज़ का, रैमजेट इंजन का। जो रैमजेट इंजन है उसका एडवांस वर्जन है। ये ऑपरेट करेगा इफिशिएंटली हाइपरसोनिक स्पीड को, ठीक। और यहाँ पे क्या है, it then allow oxygen mix and hydrogen already stored in the vehicle to target sorry to trigger combustion, combustion को ट्रिगर करेगा and produce desired thrust to life and satellite of its designate orbit. If the engine in the launch vehicle can breathe oxygen from the atmosphere that will, तो मतलब इसके बारे में हमने देख लिया कि हाँ जो हॉट टेस्टिंग है, अब हॉट टेस्टिंग जो है वो इंजन की टेस्टिंग की जाती है, ये हमको जानना ज़रूरी है, ठीक है। फिर हम आगे देखेंगे, यहाँ पे जी ट्वेंटी से रिलेटेड है जो हम ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिया हुआ है। तो ये था हमारा आज का द हिंदू का एनालिसिस। Thank you.